Everyone, welcome back to my YouTube channel mathspathshala. आज हम फिर लौट रहे हैं एक नए थ्योरम के साथ। तो चलिए सबसे पहले उसका स्टेटमेंट देख लेते हैं। Proof that two integers a and b leaves the same remainder when divided by positive integer n if and only if a is congruent to b modulo n। ठीक है, तो हमें ये प्रूफ करना है कि हाँ ए और बी को, ए और बी कोई दो Integer हैं और एन कोई पॉजिटिव Integer है, तो अगर एन ए और बी को डिवाइड करता है और a is congruent to b modulo n है, तो जब एन ए माइनस ए और बी को डिवाइड करेगा तो इन दोनों का रिमाइंडर सेम आएगा। ठीक है, ये हमें दिखाना है। और दूसरा इसका इफ एंड ओनली इफ लिखा है तो हमें इसका कन्वर्स भी प्रूफ करना है। इसका कन्वर्स क्या है कि अगर ए और बी को एन जब डिवाइड कर रहा है तो उसका रिमाइंडर सेम आ रहा है, तब a is congruent to b modulo n होगा। तो ये दोनों चीज़ हमें दिखानी है। तो चलिए सबसे पहले हम, अ, इसका पहला वाला पार्ट प्रूफ कर लेते हैं। Let a comma b belong to Z and n be a positive integer, then by divisionalgorithm there exist two unique integers q1 comma q2 and r1 comma r2 such that a is equal to n q1 plus r, r1, 0 is less than or equal to r1 is less than n, equation number 1. B is equal to n q2 plus r2, 0 is less than or equal to r2 is less than n, equation number 2. ठीक है, मतलब कि ए बी जो है वो Z में बिलोंग कर रहा है, n कोई पॉजिटिव Integer है, तब divisionalgorithm, divisionalgorithm हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि n जो है वो एम आई ए और बी को डिवाइड करने वाला है। ठीक है, तो n जो है वो ए और बी को डिवाइड कर रहा है तो हम divisionalgorithm लगाएंगे और divisionalgorithm से दो unique integer q1 q2 r1 r2 इस तरह से एग्जिस्ट करेंगे कि a is equal to n q one plus r one हो जाएगा, जहाँ पे आर वन जो है वो ज़ीरो से ज़ीरो के बराबर है या फिर ज़ीरो से बड़ा है और एन से छोटा है, और b is equal to n q two plus r two हो जाएगा, जहाँ पे आर टू जो है वो एन से छोटा है और ज़ीरो से बड़ा या फिर ज़ीरो के बराबर है। ठीक है, और यहाँ पे जो q one, q one Q two R one R two है, तो ये Q one Q two quotient है, जब एन को ए और, अ, एन जो है वो ए और बी को डिवाइड कर रहा है तब क्यू वन और क्यू टू कोसिएंट आ रहे हैं। ठीक है, और इसी तरीके से जब एन ए और बी को डिवाइड कर रहा है तो उसका रिमाइंडर आर वन और आर टू आ रहा है। ठीक है, तो इसको हमने क्वेश्चन नंबर वन मान लिया, इसको क्वेश्चन नंबर टू मान लिया। ये divisionalgorithm का भी वीडियो हमने बनाया है, अगर आपने नहीं देखा अभी तक तो आप उसको भी जाके देख लीजिएगा ताकि आपको कोई डाउट ना रह जाए। Now a minus b is equal to n q one minus Q two plus R one minus R two. अब अगर हम इन दोनों को सब्सट्रैक्ट कर दें, इक्वेशन वन माइनस इक्वेशन टू कर दें, तो लेफ्ट हैंड साइड में हमें मिल जाएगा ए माइनस बी और राइट हैंड साइड में n Q one minus n Q two हो जाएगा। तो एन को कॉमन ले लेंगे तो Q one minus Q two बच जाएगा plus R one minus R two हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया question number three. If R one is equal to R two is equal to zero then there is nothing to to proof. अगर आर वन आर टू की वैल्यू ज़ीरो हो जा रही है तो हमें कुछ प्रूफ ही नहीं करना है, क्योंकि हमें दिखाना है कि रिमाइंडर सेम मिल रहा है, आर वन आर टू यानी कि सेम मिल रहा है, मतलब सेम हो रहा है। तो यहाँ पे तो अगर आर वन भी ज़ीरो हो गया, आर टू भी ज़ीरो हो गया, तो ये दोनों ऑटोमेटिक सेम हो जाएंगे, तो हमारा थ्योरम प्रूफ हो जाएगा, फिर हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर ये दोनों इक्वल नहीं है तब तो हमें इक्वल दिखाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम मान लेते हैं कि A is congruent to B modulo N, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन से मैंने कॉन्ग्रुएंसी, congruence पे, पे भी एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो उसको भी जाके देख लीजिएगा। तो कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन से हम लिख सकते हैं, तो कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन से हम क्या लिख सकते हैं, अगर A is congruent to B modulo N है तो कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन से हम डायरेक्ट लिख सकते हैं एन डिवाइड करेगा ए माइनस बी को, और एन डिवाइड करेगा ए माइनस बी को तो एन खुद को भी डिवाइड करेगा, यानी कि कोई भी इंटीजर या फिर कोई भी नंबर खुद का तो डिवाइजर है ही, तो ये ऑलवेज की कंडीशन है, मतलब ये हमेशा ट्रू होगा, ठीक है। तो एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है और एन एन को डिवाइड कर रहा है, तो N N into Q two minus Q one को भी डिवाइड करेगा, जहाँ पे Q one Q Q one minus Q two belongs to Z है। कैसे डिवाइड करेगा कि अगर फाइव जो है वो टेन को डिवाइड कर रहा है तो फाइव टेन इंटू टू यानी कि फाइव जो है वो ट्वेंटी को भी डिवाइड करेगा। तो उसी तरह से अगर एन एन को डिवाइड कर रहा है तो N N into Q two minus Q one को भी डिवाइड करेगा। यहाँ पे थोड़ी सी मिस राइटिंग हो गई है, आई होप आप सब समझ जाएंगे, ठीक है। तो अब अगर एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है तो इन दोनों के सम को भी डिवाइड करेगा। एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है plus N, N A N divides A minus B plus N into Q two minus Q one को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो R one minus R two को डिवाइड करेगा। ये R one minus R two कहाँ से मिल रहा है, यहाँ से। अगर हम ए माइनस इधर, N into Q one minus Q two को जब हम इधर लाएंगे तो A minus B minus N into Q one minus Q two हो जाएगा और is equal to R one plus R two हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख के दिखा दे रही हूँ कि ये हमें क्या मिल जाएगा, R one minus R two is equal to, जब हम इसको इधर लेके जाएंगे A minus B minus N into Q one minus Q two, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं ए माइनस बी, ये माइनस को हम अंदर भेज दें तो ये प्लस हो जाएगा, एन इंटू जब एन अंदर भेज देंगे तो ये क्यू टू पॉजिटिव हो जाएगा, क्यू वन नेगेटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा Q two minus Q one, ठीक है। ये हो गया R one minus R two is equal to, ठीक। तो यहाँ पे यही चीज़ लिखा हुआ है A minus B plus N into Q two minus Q one की जगह पे हम क्या डायरेक्ट लिख सकते हैं, R one minus R two लिख सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने पुट कर दिया, इसका मतलब है कि एन जो है वो R one minus R two को डिवाइड कर रहा है। ये इक्वेशन नंबर थर्ड से हम देख सकते हैं। But R one minus R two is less than N है। कैसे? कि अगर R one less than N है, R two less than N है, तो R one minus R two तो ज़रूरी छोटा होगा एन से, ठीक है। तो उस हिसाब से R one minus R two छोटा है एन से। तो और यहाँ पे दिख रहा है कि एन जो है वो R one minus R two को डिवाइड भी कर रहा है, तो ये तभी पॉसिबल है, एन तभी R one minus R two को डिवाइड करेगा जब R one minus R two is equal to zero हो जाए, अदरवाइज ये डिवाइड नहीं करेगा, ठीक है। तो it implies R one is equal to R two, R one minus R two is equal to zero हो गया, तो इसका मतलब है आर वन और आर टू बराबर हो गए। अब इसका कन्वर्स पार्ट हम प्रूफ करेंगे। कन्वर्स क्या है कि हमें ये प्रूफ करना है। तो let R one is equal to R two, then from equation third we have, अब R one is equal to R two अगर हम रख दें यहाँ पे, तो इक्वेशन थर्ड से क्या मिलेगा, जब दोनों ये इक्वल हो जाएंगे तो उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो हमें मिल जाएगा A minus B is equal to N Q one minus Q two, ठीक। पुट हम करेंगे T is equal to Q one minus Q two belongs to Z. अब हम Q one minus Q two जो जेड में बिलोंग कर रहा है उसकी जगह पे हम टी पुट कर देंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, A minus B is equal to N T, ठीक है। इसकी जगह पे हम टी पुट कर देंगे तो A minus B is equal to N T मिल गया। अब ये divisororfactor वाला जो वीडियो हमने बनाया है उसमें हमने बताया हुआ था कि अगर A minus B is equal to N T हो जा रहा है तो इसका मतलब है कि एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड करेगा, ठीक है। और अगर एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है इसका मतलब है कि A is congruent to B modulo N है। ये हमने congruence के डिफिनेशन में बताया हुआ था, ठीक है। तो आई होप कि आप सबको ये थ्योरम अच्छे से समझ आया होगा। अगर नहीं समझ आया, अभी भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको कुछ भी डाउट हो रहा है या फिर आपको लगता है कुछ भी मुझे इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है अभी अपने वीडियो में, तो आप उसे भी ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी अपने वीडियो में इम्प्रूवमेंट लाने की भी और आप सबके डाउट को भी क्लियर करने के लिए। Thank you so much.